आज के वीडियो में खरगोश अथवा Rabbit के बारे में संपूर्ण जानकारी चित्र सहित समझाएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए सबसे पहले इसका वर्गीकरण समझ लेते हैं। तो संघ कार्डेटा, उपसंघ वर्टिब्रेटा, अधिवर्ग टेट्रापोडा, वर्ग स्तनधारी, गण लेगोमोर्फा, वंश Oryctolagus और जाति cuniculus. इस प्रकार से इसका जंतु वैज्ञानिक नाम Oryctolagus cuniculus होता है। खरगोश शाकाहारी, स्थलीय, समतापी और जरायुज जंतु है, यानी शाकाहारी है, घास फूस को खाता है, स्थलीय यानी स्थल पर रहता है, समतापी यानी इसके शरीर का तापमान एक जैसा हमेशा बना रहता है, वातावरण में चाहे जैसा तापमान हो। और जरायुज का मतलब होता है कि बच्चों को जन्म देता है, वैवापरस होता है। खरगोश के पूर्ण शरीर पर श्रृंगी एक्टोडर्मल बालों का कोमल समूह बाह्य कंकाल के रूप में पाया जाता है, यानी इसके पूरी बॉडी पर छोटे-छोटे बाल पाए जाते हैं, फर पाए जाते हैं, उसी का पूरा बाह्य कंकाल होता है। इसमें दांत गर्तदंती, विषमदंती तथा दोनों जबड़ों पर उपस्थित होते हैं। गर्तदंती मैंने बताया था, थीकोडांट कौन से होते हैं, जो गड्ढों में होते हैं। विषमदंती जो कई प्रकार के दांत पाए जाते हैं और दोनों जबड़ों पर पाए जाते हैं। खरगोश में असोफेगस बिना क्रॉप के आमाशय में खुलती है, जिसकी असोफेगस होती है वो बिना क्रॉप के आमाशय में खुलती है। और इसमें रेक्टल ग्रंथि जो होती है, रेक्टल ग्लैंड जो होती है वो एब्सेंट होती है, नहीं पाई जाती है। खरगोश की मुख गुहा में चार प्रकार की लार ग्रंथियां पाई जाती हैं, चार प्रकार की। इनमें लैरिंग्स और ट्रकिया अलग अलग होते हैं। जो खरगोश हैं लैरिंग्स और ट्रेकिया अलग अलग पाए जाते हैं। लैरिंग्स में स्वररज्जु यानी वोकल कॉर्ड और थायराइड ग्रंथि पाए जाते हैं। जो लैरिंग्स है इसमें स्वररज्जु या वोकल कॉर्ड होता है और थायराइड ग्रंथि पाई जाती है, थायराइड ग्लैंड पाई जाती है। इनमें हृदय चार कक्षीय होता है, जो हार्ट है उसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। इनमें बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती हैं, यानी क्रेनियल जो नर्व्स होती हैं ये ट्वेल्व पेयर पाई जाती हैं, बारह जोड़ी होती हैं। इनमें कार्पस कैलोसम मस्तिष्क में प्रमस्तिष्क गोलार्धों को परस्पर जोड़ता है। जो कार्पस कैलोसम है, ये जो हमारा ब्रेन होता है उसमें प्रमस्तिष्क गोलार्धों को या सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स को आपस में जोड़ता है और इसमें दोहरा रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, डबल ब्लड सर्कुलेशन पाया जाता है। और इनके मध्य मस्तिष्क की जो ऑप्टिक लोब्स होती हैं वह ऑप्टिक लोब पिंड चतुष्ट यानी कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना बनाती हैं। और इनके वृक्क मेटानेफ्रिक होते हैं। वृक्क कैसे होते हैं? मेटानेफ्रिक टाइप होते हैं। और यह यूरियोटेलिक होता है, यानी यूरिया का त्याग करता है, यानी उत्सर्जन के रूप में यूरिया को निकालता है। ऐसे जीवधारी जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं यूरियोटेलिक कहलाते हैं। और खरगोश का अंतः कंकाल मुख्यतः अस्थियों का बना होता है। जो अंतः कंकाल है वो बोन्स का बना होता है और उपास्थि बहुत ही कम पाई जाती है, जो कार्टिलेज है बहुत ही कम होती है। खरगोश की करोटी ट्रॉपीबेसिक होती है। जो करोटी है वो ट्रॉपीबेसिक होती है। और ट्रॉपीबेसिक का मतलब अगर पूछा जाए क्या होता है, तो दोनों नेत्र कोटरों के बीच एक खड़ा अंतरा नेत्र कोटर पट होता है, यह इंटर ऑर्बिटल सेप्टम होता है, उसे ही ट्रोपोबेसिक कहा जाता है। और हाइवॉइड उपकरण मुख गुहा के फर्श में स्थित होता है, हाइवॉइड उपकरण। और हाइवॉइड उपकरण में हाइवॉइड काय या बॉडी ऑफ हाइवॉइड होता है, जिसमें एंटीरियर क्रॉन और पोस्टीरियर क्रॉन होते हैं। एंटीरियर क्रॉन यानी अग्र क्रॉन और पश्च क्रॉन होते हैं। खरगोश के कशेरुक दंड में छियालीस कशेरुकाएं होती हैं। जो वर्टिब्रल कॉलम होता है उसमें छियालीस यानी 46 वर्टिब्री पाई जाती हैं। और खरगोश के आमाशय में तीन मुख्य भाग होते हैं, तीन, कार्डियक, फंडिक और पाइलोरिक। ये जो स्टमक होता है खरगोश का, उसके तीन भाग हैं, कार्डियक, फंडिक और पाइलोरिक। और खरगोश की जठर ग्रंथियों में या जठर ग्रंथियां चार प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। जो जठर ग्रंथि हैं, जठर ग्रंथि में चार तरीके की कोशिकाएं पाई जाती हैं। कौन कौन सी? म्यूकस कोशिकाएं या म्यूकस सेल्स, जाइमोजन कोशिकाएं या जाइमोजन सेल्स, आक्सिंटिक कोशिकाएं और ऑर्जेंटाफिन कोशिकाएं, ऑर्जेंटाफिन। और खरगोश की आंत्र जो होती है, आंत्र में चूसक या गॉबलेट कोशिकाएं और रसांकुर या बिलाई पाए जाते हैं। आंत में चूसक या गॉबलेट कोशिकाएं पाई जाती हैं, गॉबलेट सेल्स पाई जाती हैं और रसांकुर या बिलाई पाए जाते हैं। खरगोश की ग्रहणी में लिबर कुहन की प्रगुहिकाएं और ब्रूनर की ग्रंथियां पाई जाती हैं। जो ग्रहणी होती है, ग्रहणी में लिबर कुहन की प्रगुहिकाएं और ब्रूनर की ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। और खरगोश की इलियम में लसीका गांठें या पेयर्स के चकते पाए जाते हैं, पेयर्स के चकते जो लिम्फोसाइट का निर्माण करते हैं। और खरगोश का यकृत पंचपाली होता है। जो यकृत है, जो लीवर है, फाइव लोब्ड होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे।
और उसमें कुप्फर की कोशिकाएं यानी सेल्स ऑफ कुप्फर और गिल्सन के संपुट यानी गिल्सन ऑफ कैप्सूल जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। किसमें? यकृत में, जो पंचपाली होता है, फाइव लोब्ड होता है। और खरगोश की अस्थि में हैवर्सियन नलिकाएं और वॉकमैन नलिकाएं पाई जाती हैं। जो अस्थि है, जो बोन है, इसमें हैवर्सियन नलिकाएं पाई जाती हैं, वॉकमैन नलिकाएं पाई जाती हैं। और खरगोश के रुधिर में आरबीसी कैसी होती हैं? तो उभयावतल होती हैं, बाइकॉनकेव होती हैं तथा केंद्रक विहीन होती हैं, मतलब इसकी आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। और खरगोश का अंडाशय ठोस और अंडाकार होता है, ठोस होता है, अंडे जैसा होता है। यह हाइलस पर गर्भ से मेसोवेरियम नामक पेरिटोनियम की दोहरी परत के द्वारा जुड़ा रहता है। अगर इसके जनन तंत्र की बात करें तो इसमें नर जनन तंत्र में खरगोश के कौन-कौन सी संरचनाएं हैं? वृषण, अधिवृषण, शुक्रवाहिनी, मूत्रमार्ग और शिश्न। इसी तरह से सहायक लैंगिक ग्रंथियों के अंतर्गत प्रोस्टेट ग्रंथि, शुक्राशय, काउपर ग्रंथि, पेरिनियल ग्रंथि, रेक्टल ग्रंथि। अगर मादा जनन तंत्र की बात करें तो अंडाशय, अंडवाहिनी, गर्भाशय, ग्रीवा, भगवेश, योनि, भग, भगवेश और योनि भगवेश है। सहायक लैंगिक ग्रंथियां की अगर बात करें तो रेक्टल ग्रंथि, पेरिनियल ग्रंथि और बर्थोनिल ग्रंथि पाई जाती है।